जिस तरह से चंद्रयाण 3 को track करने के लिए अलग जगा पे सेंटर बनाया गया उसी तरह से इंडिया टीवी पर भी चंद्रयाण 3 को लेकर जो भी निव्ज आरे उसको लेकर हमने अपना breaking news सेंटर बनाया जहाँ पर मेरी सयोगी जोसना मौझूद है जोसना के पास इस वक्त बड़ी खबर आ रही है जोसना बिल्कुल अमेद जिस तरह से ये टेक्निकालिटीज एक्सपर्ट्स ने समझाई कि किस तरह लाइंड करना होगा अब एक महतुपून बात मैं भी समझा देती हूं दरसल जो बड़ी खबर आ रही है वो ये कि चंद्रयान इस वक्त चंद्रया जाएगा ये इसरो का कहना है यानि कि जो मेजर प्रोग्रामिंग अप्लोड का काम था वो कर लिया गया है और जैसे ही लॉंचिंग के सौफ्ट लॉंचिंग के करीब विक्रम लैंडर पहुँचेगा तो उस वक्त कुछ और ऐसे प्रोग्राम्स हैं जो लोड किये और साइंटिस्ट को चंद्रमा के दक्षणी दुरुव को समझने में वहां की रिसर्च करने में आसानी होगी अब बस कुछ आंकरी क्षणों का इंतजार होगा तब बचे हुए प्रोग्राम को लोड किया जाएगा मेरे सेयोगी टी रागवन मेरे साथ बने हुए हैं टी इस तरह के कमांड्स हैं और वो किस तरह साइंटिस्ट को हेल्प करेंगे जी देखे जो सना पिछले दो दिनों से लगातार 24 घंटे जो मिशन ऑपरेशन कॉंप्लेक्स है इस ट्रैक का वहां पर 200 से जादा वैग्जानिक जो हैं लगातार ये मॉनिटर कर रहे हैं कि उसके स सारे प्रामेटर ठीक रहे जब यह सुनिश्ट कर लिया जाता है कि जो विकरल लैन्डर का है उसके प्02 हैं उसके सेंसें संक्रीज तरी के कौन करी जो है प्रोग्राम अपलोडिंग का सिलसला शुरू होता है जो जो कल सुबह-खर शुरू होघ था बि zaten अभी कुछ देर प 800 km तक horizontal विक्रम लेंडर को तैय करनी है, वो कैसे काम करेगी, कैसे वो एक-एक स्टेप आगे बढ़ेगा, उसके कमांड यहां से भीजे जाते हैं, वो सारे जो उनकी on-board computer की memory है, उसमें वो फीड हो जाता है, उसके बाद वो क्यूंकि पूरा स्वैचालित होता है, यहां से कुछ भी कमांड एक बार, मिशन शुरू होने के बाद नहीं भीजी जा सकती, इस वज़े से सारे कमांड pre-loaded होते हैं, सब कुछ उस on-board computer system की memory में fit किया जाता है, या फिर उनको हम कह सकते हैं कि use में लाया जा रहा है, ताकि कोई भी आप कह सकते confusion ना पैदा हो, क्योंकि सारा तो सारा जो algorithm है, वो तो AI कर रहा है वहाँ पर, इस वज़े से, जो यहां से pre-load होता है program, वो इसी लिहाज से किया जाता है, जो system वहाँ पर on board systems है, जो algorithm जिसके आप बात कर रहे हैं, वो सब बिल्कुल दुरुस्त काम करते रहे हैं, और ये जो major chunk of pro, क्योंकि एक-एक चीज को आपको वहाँ भेजना है, वहाँ से वो सूचना वापस आनी है, और बिटर के थुरू की, आपका जो command यहाँ से भीजा गया था, जेगे रागवे मैं आपको रोकना चाहरा हूँ, एक और बड़ी ख़बर आ रहे हैं, तो सीधा चलते हमारे control center, जहां पर जोसना में बताएगी, एक और बड़ी ख़बर क्या है? बिलकुल अमेद control center में मैं इस वक्त मौझूद हूँ, और चंद्रियान तीन mission से जुड़ी हुई एक और बड़ी ख़बर अपने दर्शकों को बता दें, दरसल चंद्रियान 3 mission की काम्याबी के लिए, जहां इसरों के बंगलूरू center पर वेग्यानिकों ने नजर गड़ा रखी है, तो वहीं European Space Agency याने की ESA और American Space Agency याने की NASA ने भी इसरों से कंधा मिलाने के लिए कमर कसली है, European Space Agency अपने दो एंटिना के जरिये विक्रम लैंडर की position को लगाता ट्रैक करेगा, वही नासा की बात की जाए, तो नासा के तीन एंटिना भी विक्रम लैंडर से मिलने वाले हर सिग्नल को सीधे बंगलूरू center में रिले करेंगे, European Space Agency का एक station, UK के गुनहिली Earth Station और फ्रेंच गुयाना के कोरू Earth Station से लैंडर पर नजर रखेगा, वही नासा के क्यानबूरा में दो, और मेडरिद में एक एंटिना, विक्रम लैंडर की हर मुव्मेंट पर नजर रखेगा, और एंटिना के जरिये अगर कोई सिग्नल जा रहे हैं, तो उन्हें सीधे बंगलूरू के इसरो सेंटर में रिले किया जाएगा, इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया में भी यूरोपियून स्पेस एजिंसी का एक एर्थ स्टेशन है, जो विक्रम पर उस वक्त नजर रखेगा, जब वो बाकी स्टेशन की पहुँच से दूर होगा, तो देखिए, मिशन ये भारत का है, लेकिन पूरी दुनिया के जो देश है वो भारत की मदद के लिए आगे आए हैं, और हर किसी ने अपनी तरफ से मदद का हाथ बढ़ाते हुए, एंटीनाज जारी किये हैं, जो चंद्रियान 3 के सिगनल्स को रिसीव करेंगे, और वो भारत के इसरो सेंटर में भेजेंगे, तो जैसा की जोसा ने बताया, आमेद टी रागवन से मेरा सवाल, टी रागवन देखिए, जिस तरह से रशिया को नाकामी हासिल हुई, लेकिन महतुकांशी प्रोजेक्ट उनका भी था, अब भारत बहुत करीब है काम्याबी के, तो ऐसे में हर देश ये चाहता है, दुनिया का हर साइंटिस्ट ये चाहता है, क जो है, इसको सरलता से समझा भी नहीं जा सकता, और एक्जिक्यूट भी नहीं क्या जा सकता, यही वज़य है कि, साइंस इस आल अबाउट शेरिंग, यह जो फ्रेटरनिटी है, साइंटिस्ट की वो यह कहते हैं कि, जो भी डाटा आपके पास मिल रहा है, वो आपसे शेर की वर्क है, वहाँ पर 32 मीटर और 18 मीटर के दो बड़े-बड़े एंटेना है, जो इस पूरे चंद्रियान लैंडिंग को ट्रैक करेंगे, लेकिन बाकी अलग-अलग देशों में जो एंटेना की पूजिशन है, वहाँ से वो बहुत क्लियरली सिगनल्स रिसीव कर सकते हैं, यही वज़ा है कि सब जितनी भी एजन्सी से सब की मदद ली जाती है, ताकि उनके एंटेना से जो सिगनल्स हमें मिलें, वो हमें यहाँ पर कमांड सेंटर में मिलें, और हम उसको एग्जिकुशन में उस चीज को समझने में, जो कैलकुलेशन है, उस सिगनल्स की उसको करन में बहुत हमें आसानी हो और टेजी से हमें डाटा मिल जा, यह एक बड़ा मकसद मदद का होता है, बिलकुल और साथी साथ आपको बता दें कि जो विदेशी हमारे जो स्पेस एजन्सी से साथ में जो काम करें, उनके लिए बहुत बड़ी बात यह भी है, क्योंकि जो रश में इसके अलावा और क्या-क्या चीज़े हो रही है, क्योंकि लगातार मुझे लगता है कि जो मॉनिटरिंग हो रही है, वहाँ पर इस वक्त, इस रो के अंदर, वो अपने आप में एक बहुत ही कह सकते हैं कि इंपोर्टेंट पार्ट है इस पूरे मिशन में जी हाँ, और जिस तरीके से करीब चार साल का इंतिजार, क्योंकि चद्रयांग के बाद, लगबग चार साल के इंतिजार के बाद, एक तरह से कह सकते हैं कि एक सकसेस के लिए पूरी तरीके से जीतोड मेहनत जो है, इस सेंटर पर की जा रही है, और एक तरह से कह सकते हैं कि जो आखरीक शन है वहां के जो जिस तरीके से प्रॉसेस है एक, दो, तीन, चार ये जो प्रॉसेस हैं वो काफी एहम हो जाते हैं और जिस तरीके से जो तीसरा प्रॉसेस बिताया जा रहा है तीन मिनिट का करीब वो सबसे एहम होता है और वहां पर किस तरीके से जो ऐसे में आज की जो सॉफ्ट लाइंडिंग को लेकर विक्रम के चांद के सेते पर भारत कहे जो स्पेस्काफ उतरने जा रहा है उसको लेकर बच्चों के अंदर कितना ज़स्बाय आप देखिए तो चंद्रयाथी के सॉफ्ट लाइंडिंग को लेकर देश भर में पूजा अर्चना किया दौर्ज भी जारी है उज्जेन के महाकाल मंदिर में आज सुबा ही यहांपर पूजा अर्चना की गई इसके अलावा प्रियाग राज, मुंबई, भोपा, लक्नो, राची, अयोध्या के मंदिरों में दुआ मांगी गई, पूजा पाट की गई और साथ ही साथ आपको बताए, दरगे की तस्विया आप देखें, दरगा में भी यहांपर चादर चरा कर दूआ मांगी गई है, नमास पड़ी गई है लक्नो में, ताकि जो यह सौफ लैंडिंग का जो मिशन बचाए हमारे लिए, जो की बहुत क्रूशिल है, इस पूरे इस क्राफ्ट और साथी रोवर भी चांद की सते पर आज उतरने में कामयाभी हासल करेगा, तो पूजा पार्ट आप देखेंगे अब बताए, दाउनलोड करने के लिए सर्च करें, इंडिया टीवी न्यूस, गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर